नमस्कार दोस्तों, SK Education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। Friends, National Institute of Ayurveda Jaipur के, के अंदर जो है उसमें वैकेंसीज निकली हुई हैं। उसका एक कंप्लीट वीडियो हम पहले बना चुके हैं, लेकिन हम हमारे काफ़ी सब्सक्राइबर्स और काफ़ी जो कमेंट्स आई हैं उनके आधार पर एक बार फॉर्म कैसे भरा जा रहे हैं उसके बारे में भी हम आपको एक थोड़ी हेल्प कर करने का प्रयास कर रहे हैं। तो अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो आप ये फॉर्म में इस वीडियो में देख करके कुछ एक आपकी जो अधूरी जानकारी जो आपको रह गई थी, आपको जानकारी नहीं मिल पा रही है, वो आप यहाँ पे जानकारी है वो जुटा सकते हैं कि कैसे आपको फॉर्म भरना है। देखिए, कम आपको लास्ट डेट का इंतज़ार करते करने से पहले ही फॉर्म ज़रूर भरें आप। और फॉर्म भरने के बाद में आपको इस एड्रेस पे वो फॉर्म है वो भेजना है। यहाँ पे ये देखिए, ठीक है जी, इस चीज़ को आप थोड़ा बिल्कुल ध्यान दें। आपको डिमांड ड्राफ्ट भी बनवाना पड़ेगा। ये यहाँ पे ये वैसे सारी जानकारी हमारे पिछली वीडियो में आपको मिल चुकी है। तो चलिए आप फॉर्म कैसे भरना है वो देखिए, इसी एडवर्टाइजमेंट के नीचे फॉर्म अटैच्ड है। सबसे पहले आप इस बात को नोट करें। अब आप ये फॉर्म को प्रिंट निकालने के बाद में देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड लेटेस्ट फ़ोटो, अपनी फ़ोटो है वो एक चिपकानी है और एक अन्य फ़ोटो यहाँ पे स्टेपल करनी है। ठीक है जी, यहाँ तक बात समझ में आई। अब यहाँ पे बताया गया है कि पद जिसके लिए आवेदन यानी नेम ऑफ द पोस्ट आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं। जैसे सपोज कीजिए आप एलडीसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे एलडीसी भर दीजिए। सब्जेक्ट होता नहीं है, ये टीचिंग नॉन टीचिंग दोनों के लिए एक साथ ही बनाया गया ये फॉर्म। कैटेगरी आप किस कैटेगरी से संबंधित करते हैं, लाइक एज आप S C S T O B C general जिसके लिए भी आते हैं वो यहाँ पे आप भर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी डीडी नंबर, जो आपने डीडी कटवाया है ना बैंक से, बैंक से आप नहीं कटवाया है तो सबसे पहले आप डीडी बनवा लीजिए एज पर your post, कितने का वो कैटेगरी वाइज कितने का आपको डीडी बनेगा, उसका डीडी नंबर लिखना है आपको यहाँ पे। और वहीं पे ही डीडी पे ही आपकी तारीख लिखी होती है और कितने रुपए का आपने डीडी बनवाया है वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मेंशन करनी होती है। फिर बात करते हैं आपका full name in block letters, आपका पूरा नाम। जैसे सपोज कीजिए आपका पूरा नाम आर्या है तो आप ए आर वाई ए इस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है, इस कैपिटल में लिखना है। फादर्स या हस्बैंड नेम, अगर आप पिता हैं तो आपका सॉरी आपके पिताजी हैं तो आप पिताजी का नाम लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू your documents. ठीक है, अगर आप फीमेल हैं तो आप का डॉक्यूमेंट्स में अगर हस्बैंड नेम चल रहा है तो वहाँ पे आप हस्बैंड नेम है वो मेंशन कर सकते हैं। फिर आपको अपने माता का नाम लिखना है।
Date of birth and age as on the crucial date of the post, यानी जन्म तिथि आपकी सपोज कीजिए आपका जन्म एक एक उन्नीस सौ निन्यानवे है और उसके बाद में आपकी आयु इस पद हेतु कितनी हो गई है, अभी आपकी उम्र एज ऑन जो भी लास्ट डेट रहेगी उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेट लाइक एज आपकी आयु हो गई है 21 ईयर्स एंड जो भी है इतने मंथ की, तो वो भी आप यहाँ पे ज़रूर भरें। Address for communication with pin code, आपका जो जहाँ पे अभी आप रह रहे हैं वहाँ पे आपको यहाँ पे एड्रेस फिलअप करना है। जो भी आपका एड्रेस रहेगा उसको पूरा फिलअप कीजिए with pin code number, like ऐसे जो भी आपका पिन नंबर है वो यहाँ पे आप भरें। नेक्स्ट है इसमें टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल। आप मोबाइल नंबर, टेलीफोन नंबर है तो टेलीफोन नंबर भरें, कॉमा लगा के मोबाइल नंबर भरें, फिर इसमें आप अपने ईमेल आईडी भरें। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको वो ही भरने हैं जिसको आप रेगुलरली यूज़ करते हैं। ईमेल आईडी आपकी एक्टिव होनी चाहिए। अगर आपकी ईमेल आईडी नहीं है तो सबसे पहले आप गूगल में जा कर के अपनी ईमेल आईडी बनाएं। अगर आप गूगल से बनाना चाहते हैं या हॉटमेल से बनाना चाहते हैं तो हॉटमेल से, याहू से बनाना चाहते हैं याहू से, या जिस भी सोर्सेज से आप अपनी ईमेल आईडी बनाना चाहते हैं वो आप ईमेल आईडी बनाएं। यहाँ पे एक्टिव की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जब आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और एनआईए की तरफ से अगर कोई भी आपको लेटेस्ट जानकारी दी जाएगी तो वो आपको ईमेल के माध्यम से या मोबाइल में एसएमएस के माध्यम से आपको भेजी जाएगी। इसलिए आप वो ही यहाँ पे डिटेल्स दें जिसको आप रेगुलरली यूज़ करते हैं। कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे आपकी कौन सी कैटेगरी है वो यहाँ पे आप ज़रूर भरें। यहाँ पे यहाँ पे आपको अपनी शैक्षणिक योग्यता की जानकारी देनी है, जैसे एग्जामिनेशन पास। सबसे पहले आप जैसे यहाँ पे टेंथ की दें, किस बोर्ड से किया है, जैसे आपने राजस्थान बोर्ड से किया है तो आर बी एस सी भर सकते हैं आप यहाँ पे। ईयर ऑफ पासिंग जैसे सपोज कीजिए आपने 2005 में किया है। सब्जेक्ट कौन कौन से सब्जेक्ट आपने पढ़े हैं और कौन सा डिवीजन आया है, लाइक एज ए फर्स्ट, और कितनी परसेंटेज बनी है, लाइक एज ए फर्स्ट और 75, इस तरह से आप भर सकते हैं। इसी प्रकार से आप टोको ट्वेल्थ की जानकारी देनी है। बोर्ड सपोज कीजिए आपका सी बी एस ई है, किस वर्ष में कौन सब्जेक्ट है ये। फिर आपको ग्रेजुएशन की जानकारी, लाइक सपोज कीजिए आपने अगर बी एस सी किया है, B A, B S C, B com जो भी किया है, किस यूनिवर्सिटी सपोज कीजिए आपने यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान से किया है, ये भर सकते हैं। किस साल किया है, कौन सा सब्जेक्ट आपके था, या कोई कॉमन है तो आप पी सी एम है तो पी सी एम कंप्यूटर का है तो कंप्यूटर अब इस तरह भर के कौन सी डिवीज़न है, कितनी परसेंटेज आपकी बनी। इसके अलावा भी अगर कोई मास्टर डिग्री आपने किया है, M A, M S C, M com, तो वो भी आप यहाँ पे जानकारी दे सकते हैं।
टीचिंग एक्सपीरियंस, ये आप अगर आप टीचिंग का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको ये जानकारी देना है। अगर आप नॉन टीचिंग की साइड से भर रहे हैं तो आपको नहीं देना है, लेकिन फिर भी अगर आपके पास में टीचिंग का एक्सपीरियंस है, आप नॉन टीचिंग पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं और टीचिंग का आपको एक्सपीरियंस है तो आप ये भरें, अदरवाइज नो। आगे बढ़ते हैं। Details of experience for non teaching post, ये नॉन टीचिंग के लिए है। अगर आपको कुछ एक्सपीरियंस है किसी भी पोस्ट का तो आप यहाँ पे भरे। पोस्ट हेल्ड विद सैलरी, कोई भी जिस भी पोस्ट पे आपने काम किया है विद सैलरी के साथ में, किस संस्था में आपने काम किया उसका नाम, कब से कब तक आपने काम किया है उसका नाम, नेचर ऑफ जॉब हैंडल्ड, ठीक है, किस प्रकार का आपको वहाँ पे कार्य मिला है उसकी भी यहाँ पे आप जानकारी दे सकते हैं। ये देखिए, अब फिर ये टीचिंग के लिए आ गया है। पब्लिकेशन, रिसर्च पेपर, तो अगर नॉन टीचिंग का फॉर्म भर रहे हैं तो ये आपको नहीं भरना है। Participation in workshop, seminar, conferences ETC with proof, अगर आपने कहीं पार्टिसिपेट किया है इस तरह की एक्टिविटीज़ में तो आप यहाँ पे यस करके और वो उनके सर्टिफिकेट्स जो रहेंगे उनकी कॉपीज अटैच कर सकते हैं। Participating in training R O T P, T O T, C M E और any other training with duration with proof अगर है तो वो आप यहाँ पे लगाएं। List of enclosures with the application, यहाँ पे आपको एक सूची लगानी है पूरी कि आप इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ साथ क्या-क्या अटैच कर रहे हैं। लाइक टेंथ की सर्टिफिकेट अटैच करेंगे, ट्वेल्थ की करेंगे, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, कोई कंप्यूटर का डिप्लोमा है वो, या अदर डोमोसाइल हुई आपकी, कास्ट सर्टिफिकेट हुई आपकी, और भी अगर कोई डॉक्यूमेंट्स है तो उन सभी की एक सूची यहाँ पे आपको लगानी है। Any relevant additional training like computer, financial administration की अगर आपको कोई जानकारी देना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे वो जानकारी दे सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है और यहाँ पे दिनांक तारीख डालना है। इसके बाद में वो पूरा फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाता है। अधिक जानकारी के लिए आप एनआईए की ऑफिशियली वेबसाइट पर ज़रूर विजिट करें। वहाँ पे आपको वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और कोई डाउट है तो आप वहाँ पे जो ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर जो भी दिए गए हैं वहाँ पे विजिट करके आप वहाँ से जानकारी ज़रूर प्राप्त करें। तो फ्रेंड्स, ये थी कंप्लीट जानकारी। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आए है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए ताकि जिन भी आपके साथियों को नहीं पता उनको पता चल जाए कि फॉर्म है वो कैसे भरा जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद।